अगर देखो आप नरक से गुजर रहे हो ना, मतलब लाइफ के डिफिकल्ट फेज से अगर आप गुजर रहे हो, तो चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो, रुकना नहीं है। देखो अच्छा और बुरा समय सबका आता है। मान लीजिए आप ना किसी कीचड़ से गुजर रहे हो, अब देखो एक सॉल्यूशन तो ये हो सकता है कीचड़ से गुजर गुजर रहे हो तो रोते रहो कि अरे मैं कहां फंस गया, किस बुरी सिचुएशन में फंस गया मैं। जबकि दूसरी अप्रोच ये होती है कि चलते रहो, एक कदम आगे बढ़ाते रहो, एक कदम आगे बढ़ाते रहो, चलते रहोगे, चलते रहोगे तो कीचड़ से आप निकल जाओगे। समझ गए? ये जो कोट है ना वो एक प्रकार से परजीवरियंस और डिटर्मिनेशन की बात करता है कि जब भी आप बुरी सिचुएशन में आते हो, जो भी आपके सामने आए, जितना भी बुरा चीज आपके सामने आए, आप उस पर एक्शन लो, कदम आगे बढ़ाते रहो, बढ़ाते रहो, आप उस सिचुएशन से निकल जाओगे। अगर रुक कर रोते रहोगे ये मेरे साथ क्या हुआ, क्यों हुआ, मेरे साथ ही ऑलवेज क्यों होता है ऐसा, तो देखो आप उस सिचुएशन से कभी नहीं निकल सकोगे। कुदरत ने देखो चीजों को ऐसे ही बनाया है। साइकिल का एग्जाम्पल काफी बार दिया जाता है। साइकिल जब तक चलती रहती है तभी तक वो चलती रहती है, जैसे ही वो रुक जाए तो स्टैंड नहीं लगाएंगे तो वो साइकिल गिर जाएगी। समझ गए? डेट आज की है 15 जनवरी 2024 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज देखो तीन इश्यूज हम काफी इंपॉर्टेंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल आज हम डिस्कस करेंगे Online Gaming इंडस्ट्री के रेगुलेशन से संबंधित, कितना नुकसान सरकार को हो रहा है, फिर भी सरकार Online Gaming इंडस्ट्री को अच्छे से रेगुलेट नहीं कर रही है। दूसरा आर्टिकल देखो, जम्मू एंड कश्मीर में आतंकवाद को टैकल करने की जो अप्रोच है ना वो ऐसी है कि लास्ट आतंकवादी तक हम मार गिराएंगे, लेकिन ये अप्रोच जो है ना वो गलत है। ज्यादा आतंकवादी मारने से काम नहीं चलेगा अगर आप टेररिज्म को जड़ से उखाड़ना उखाड़ फेंकना चाहते हो। हाँ, आतंकवादियों को मारना जरूरी है, लेकिन ये सॉल्यूशन नहीं है। तो इस आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे। और तीसरा आर्टिकल यहां पे Anti Defection Law से संबंधित है। हाल ही में महाराष्ट्र स्टेट असेंबली के जो स्पीकर हैं उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट आया है, तो उससे संबंधित ये बीच वाला आर्टिकल है, इसे भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और आज प्री के दो क्वेश्चंस भी हैं आपके लिए, आप उनका आंसर्स दीजिए कमेंट बॉक्स में, क्योंकि अब प्री नजदीक है तो थोड़ा थोड़ा प्री का भी हम उठाएंगे क्वेश्चंस वगैरह लास्ट में। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया में Online Gaming इंडस्ट्री को रेगुलेट करने से संबंधित है। आप देखो जीएस पेपर टू में ये टॉपिक है ना, यहां से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं हम। एक आंकड़ा आप हमेशा याद रखिए, इंडिया में इंटरनेट यूजर्स की संख्या पता कितनी है? छह सौ बानवे मिलियन। इंडिया इंटरनेट यूजर्स के मामले में दूसरा सबसे बड़ा देश है। एवरेज तौर पर डेली हमारे देश में एक इंटरनेट यूजर 4.9 घंटे, ऑलमोस्ट 5 घंटे किसी ना किसी मोबाइल एप्लीकेशन पे बिताता है। मतलब सिर्फ एक एप्लीकेशन पे नहीं, जितने भी मोबाइल में एप्लीकेशंस है ना उनके ऊपर एक दिन में टोटल 5 घंटे बिताए जाते हैं। और ये देखो 2019 के मुकाबले में 32% ज्यादा है।
आज देखो इंटरनेट पर नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं और बहुत सारी देखो हमारी लाइफ को आसान बनाती हैं और बहुत सारी ऐसी भी हैं जो हमारी लाइफ को मुश्किल बना रही हैं। जैसे देखो ये डीप फेक वाली वीडियोस हैं, रियल क्या है और रील क्या है उसके बीच में जो डिफरेंस है ना वो काफी ज्यादा कम हो गया है। ऐसी ही एक इंडस्ट्री है Online Gaming इंडस्ट्री जिसकी हम आज बात करने वाले हैं। ये इंडस्ट्री देखो तेजी से ग्रो हो रही है। 2026-27 आते आते 300 बिलियन डॉलर्स की ये Online Gaming वाली इंडस्ट्री हो जाएगी। हर साल 27% की ग्रोथ रेट देखने को मिल रही है इस Online Gaming इंडस्ट्री में। लेकिन देखो फायदों की बात हम बाद में करेंगे, लेकिन पहले कंसर्न की बात करते हैं। कंसर्न क्या है Online Gaming इंडस्ट्री को लेके? सबसे पहली चीज एडिक्शन। देखो बहुत सारे बच्चे आपने अपने आस पड़ोस में देखे होंगे, लगातार मोबाइल में गेम खेलते रहते हैं, उन्हें फर्क नहीं पड़ता उनके आस पड़ोस में क्या चल रहा है। और सच बताऊं ना, एक दो बार मैं ऑफलाइन क्लास में गया, थोड़ा जल्दी पहुंच गया, तो वहां भी मैंने देखा कि दो तीन बच्चे गेम खेल रहे थे। तो ऐसे ही बात चलने लगी कि कितना घंटे गेम खेलते हो। उन्होंने बताया नहीं, लेकिन बहुत ज्यादा गेम के वो शौकीन लगे। एडिक्शन देखो किसी भी चीज का ना बहुत खराब होता है, तो Online Gaming पर ज्यादा समय व्यतीत करना, आपकी सोशल रिलेशनशिप नहीं बनेगी, हेल्थ खराब हो जाएगी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, ऐसी खबरें भी हम पढ़ते हैं लोकल न्यूज़पेपर्स में, पबजी के लिए पैसे चुराए या फिर दूसरी गेम्स के लिए पैसे चुराए बिना बताए पेरेंट्स को, और इस डर से फिर बाद में सुसाइड भी कर लिया, गिल्ट आ गया। ऐसी खबरें हम सुनते हैं ना। मेंटल इलनेस बहुत ज्यादा, सुसाइड्स, फाइनेंशियल फ्रॉड्स, और Online Gaming वाली जो कंपनीज हैं डेटा चुरा के बेच देती हैं। आप, आपने वहां पर रजिस्टर किया गेम खेलने के लिए, आप सबका डेटा इकट्ठा किया और डेटा बेच दिया किसी और को। फिर आपके पास अजीबोगरीब मैसेज आने लगते हैं, आप बोलोगे मैंने तो रजिस्टर किया ही नहीं। क्यों? क्योंकि भैया आपका डेटा बेचा जा चुका है, इसलिए उन कंपनीज, वो कंपनीज आपको मैसेज भेज रही हैं जिन्होंने डेटा खरीदा है किसी और से। ये पॉइंट्स तो देखो कुछ भी नहीं है। राइटर कहते हैं एक बड़ा कंसर्न, देखो हमारे देश में ना बैटिंग बैन है, ऑनलाइन बैटिंग हमारे देश में बैन है, बट बहुत सारी कंपनीज अब देखो वो रजिस्टर्ड है इंग्लैंड में या फिर दुबई में, वहां पे वो रजिस्टर्ड हैं, लेकिन हमारे देश के यूजर्स को टारगेट कर रही हैं। इन्हीं के सामने, हमारे देश के यूजर्स के सामने एडवर्टाइजमेंट आती है। अब देखो इससे कितना नुकसान होता है। ये कंपनीज रजिस्टर्ड हैं दुबई में, इंग्लैंड में, यहां से यूजर से पैसा इकट्ठा करके ले जाती हैं वहां पे इंग्लैंड में, दुबई में, और सरकार कुछ नहीं कर पाती। समझे?
यूजर्स को कुछ नहीं पता लगता ये कंपनी फ्रॉड है या फिर ये कंपनी लेजिटिमेट है, ये कंपनी इंडियन है या फिर ये कंपनी बाहर रजिस्टर्ड है, कुछ भी नहीं समझ में आता यूजर्स को। कई बार तो वो फ्रॉड में फंस जाते हैं, पैसा जमा करवा देते हैं गेम खेलने के लिए, लेकिन वो कंपनी फिर पैसा लेके भाग जाती है, रिस्पॉन्स देना बंद कर देती है। ऐसे ऐसे फ्रॉड बहुत चलते हैं। राइटर एक आंकड़ा भी देते हैं, ये जो इलीगल विदेशी कंपनीज है ना जो इंडियन यूजर्स को टारगेट करती हैं बैटिंग के लिए या फिर गैम्बलिंग के लिए, ये हर साल इंडिया से 100 बिलियन डॉलर्स लेके चली जाती हैं और पिछले तीन सालों में ये आंकड़ा 20 परसेंट बढ़ता जा रहा है। सोच के देखो, 100 बिलियन डॉलर्स ये विदेश में रजिस्टर्ड कंपनीज बैटिंग के नाम पर इंडिया से लेकर चली जाती हैं। बट सरकार कुछ नहीं कर पाती, सरकार का रेगुलेशन ना के बराबर है। अगर देखो सरकार इन कंपनीज को लाफुल तरीके से भी काम करने देती ना, तो भी सरकार को इतना ज्यादा रेवेन्यू प्राप्त हो जाता। ये जो इलीगल तरीके से पैसे ले जा रही है ना, इन पे सरकार टैक्स लगाती। तो राइटर कहते हैं सरकार ने ना 45 बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू हर साल खो दिया है क्योंकि सरकार इन विदेशी कंपनीज को रेगुलेट नहीं कर रही है। हमारे देश में हो क्या रहा है, कई स्टेट ना अपना अपना कानून बना रहे हैं Online Gaming को लेके, जैसे तमिलनाडु ने बनाया। बट दिक्कत पर क्या है यार, ये जो गेम है ये मतलब एक जगह पर रजिस्टर होगी और दूसरी जगह उस गेम को खेला जाता है, कोई फिजिकल बॉर्डर थोड़ी ना है, रोक सकते हैं। तो एक स्टेट का कानून बनाने से काम नहीं चलेगा, सेंट्रल लॉ से काम चलेगा। तमिलनाडु ने ऑनलाइन गेम को बेशक बैन कर दिया, रोकेंगे कैसे? अगर छत्तीसगढ़ में कोई गेम रजिस्टर्ड है और वो खेली जा रही है तमिलनाडु के यूजर्स के द्वारा, तो गेम को रोकने के लिए तमिलनाडु की सरकार ज्यादा कुछ नहीं कर सकती। इसलिए पूरे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट को इसको लेकर स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। अलग-अलग राज्य कानून बनाएंगे तो काम नहीं चलेगा। राइटर एक बात ये कहते हैं, अगर देखो अच्छे से रेगुलेट की जाए ना इस इंडस्ट्री को, तो ना सिर्फ सरकार को रेवेन्यू मिलेगा बल्कि बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होंगी। अभी क्या होता है, जो बेचारे जेन्युइन प्लेयर्स हैं ना वो तो थोड़ा बहुत टैक्स देते हैं, बट वो पिछड़ जाते हैं। जो इलीगल प्लेयर्स हैं ना वो आगे निकल जाते हैं, बिना टैक्स दिए वो ऑपरेट करते रहते हैं और जनता को तो समझ में ही नहीं आता कौन इलीगल प्लेयर है कौन लीगल प्लेयर है। सरकार ने ना इसी संदर्भ में 2021 में कुछ गाइडलाइंस लाई थी, information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021। But देखो सफिशिएंट नहीं है ये गाइडलाइंस इस इंडस्ट्री को रेगुलेट करने के लिए। एक प्रोविजन सरकार ने यह भी किया था कि सेल्फ रेगुलेटरी बॉडीज इंस्टैब्लिश की जाएंगी, अभी तक इंस्टैब्लिश नहीं हुई हैं। तो अगर देखो हमारे देश में 373 मिलियन गेमर्स को प्रोटेक्ट करना है ना, सीरियस होना पड़ेगा सरकार को, ऐसे काम नहीं चलेगा, ढीली ढीली डाली अप्रोच नहीं चलेगी। यूके का एग्जांपल राइटर देते हैं। यूके में ना अभी सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट रेगुलेटर है, पूरे देश में गेमिंग इंडस्ट्री को रेगुलेट करने के लिए एक सेंट्रल रेगुलेटर है।
अब वो क्या करता है, जो स्टेप्स लिए गए हैं ना इस रेगुलेटर के द्वारा Online Gaming इंडस्ट्री को रेगुलेट करने के लिए, हर तीन महीने बाद पब्लिश करता है डेटा कि उन मेजर्स का क्या फर्क पड़ा है, और पूरी डेटा ड्रिवन अप्रोच है। और डेटा देखो ये कहता है 2018 से लेकर 2022 के बीच में वहां पे ना गेमिंग इंडस्ट्री अब काफी ज्यादा ऑर्गेनाइज हो गई है, और जो गेमिंग कंपनी रेगुलेशन को नहीं मानती भारी भरकम फाइन लगाया जाता है उस कंपनी के ऊपर। तो एक डेटरेंस आया है कि सरकार के हिसाब से चलना है, रूल्स के हिसाब से, अगर नहीं चलेंगे तो जबरदस्त फाइन लगेगा। इंडिया में भी इसी प्रकार से सेंट्रलाइज्ड रेगुलेशन होना चाहिए। देखो अगर कोई भी मार्केट अनरेगुलेटेड होगी ना, जैसे क्रिप्टो करेंसी है, क्रिप्टो करेंसी को सरकार ने बैन कर दिया, बट इलीगल तरीके से उस करेंसी की मार्केट भी चलती रहती है, एक शैडो इकोनॉमी क्रिएट हो जाती है पूरी। आप बोलोगे सर शैडो इकोनॉमी क्या होती है? शैडो इकोनॉमी मतलब अंडरग्राउंड इकोनॉमी या फिर इनफॉर्मल इकोनॉमी। जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, अब देखो ड्रग्स का व्यापार होता है, ड्रग्स के व्यापार को ना तो सरकार रेगुलेट करती है, इलीगल जो ड्रग्स बिकती हैं मार्केट में नशे के लिए, उनको ना तो सरकार रेगुलेट करती है और ना ही उनसे टैक्स वसूला जाता है। तो गलत ढंग से ये जो कारोबार है वो चलता रहता है सरकार की नजर से बाहर। तो ना ये क्या है, ये शैडो इकोनॉमी है, ऐसी इकोनॉमी जो इनफॉर्मल ढंग से चलती है, जो अंडरग्राउंड चलती है। तो Online Gaming इंडस्ट्री को अगर ढंग से सरकार रेगुलेट नहीं करेगी ना, ये भी ड्रग्स के व्यापार की तरह इनफॉर्मल ढंग से चलने लगेगी, यानी शैडो इकोनॉमी बन जाएगी, जो देश के लिए देखो बहुत ज्यादा नुकसानदायक है। तो आवश्यकता यह है कि सरकार ना इस इंडस्ट्री को रेगुलेट करे, इससे जॉब्स जनरेट होंगी, इससे बहुत सारी रेवेन्यू सरकार को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, अगर आप इसे रेगुलेट नहीं करोगे तो जो गेमर्स हैं उनको तो नुकसान होगा ना, ये कंपनीज उनको बेवकूफ बनाती रहेगी, और सरकार का तो काम ही ये होता है जनता की सुरक्षा करना। अगर आप रेगुलेट नहीं करोगे तो जनता रिस्क में आती रहेगी, आती रहेगी, आती रहेगी, आती रहेगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Online Gaming इंडस्ट्री से संबंधित। आपके क्या व्यू हैं आप भी बताइए, आपका क्या एक्सपीरियंस आपने देखा आस पड़ोस में ऑनलाइन गेम्स से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो हिंदू का एक आर्टिकल है, the delusion of eliminating the last terrorist. देखो आप ना नोट्स मत बनाइए, आप इस कंसेप्ट को समझिए। अभी हमारे देश में ना जम्मू एंड कश्मीर में जो सिक्योरिटी ऑपरेशंस चलते हैं ना, उनमें एक प्रायोरिटी ये रहती है कि ना ज्यादा से ज्यादा आतंकवादियों को मारा जाए। और कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है तो उसमें भी अधिकारी जो हैं वो इस आंकड़े पे बहुत फोकस करते हैं कि देखो हमने इस साल इतने टेररिस्ट मार दिए, समझ रहे हो। राइटर देखो ये कहते हैं ये जो अप्रोच है ना कि ज्यादा से ज्यादा टेररिस्ट को मारना, ये अप्रोच सही नहीं है, क्योंकि ना आप सिर्फ सिम्टम्स को एड्रेस कर रहे हो। जैसे बुखार हुआ, बुखार के सिम्टम्स होते हैं, फॉर एग्जांपल सर दर्द। अब यूं मत बोलिएगा कि सर सर दर्द नहीं सिम्टम होता, आप कंसेप्ट को समझिए। बुखार के बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, अगर हम सिर्फ सिम्टम्स को एड्रेस करेंगे लेकिन बुखार क्यों हुआ है इंफेक्शन की वजह से उसे एड्रेस नहीं करेंगे तो क्या बंदा ठीक होगा? नहीं, नहीं ठीक होगा। एक और एग्जांपल देता हूं। देखो, मान लीजिए दिक्कत यह है किसी पेड़ की वजह से, कोई पेड़ अनवांटेड है और ना उस पेड़ के ना पत्ते बहुत ज्यादा गिर रहे हैं, तो एक तो यह अप्रोच है कि उस पेड़ की टहनियां काट दो, जो अनवांटेड पेड़ है उस पेड़ की टहनियां काट दो। लेकिन देखो ये तो सिर्फ एक सिम्टम को एड्रेस करने वाली बात हुई। जब तक आप पेड़ के पेड़ को रूट से नहीं उखाड़ोगे, फिर से टहनियां बड़ी होंगी, फिर से टहनियों से नीचे पत्ते गिरेंगे, जो पेड़ अनवांटेड है, तो प्रॉब्लम कभी एड्रेस होगी ही नहीं। उसी प्रकार से सिर्फ देखो ये प्यादे होते हैं, आतंकवादी जो होते हैं ना, ये सिर्फ जो मरते हैं ये प्यादे होते हैं। असल में इनको कौन भेजता है? जैसे पाकिस्तान से ये भेजे जाते हैं, या फिर अगर लोकल है, कश्मीर के किसी हिस्से से हैं, तो उसका भी एक रूट काज है, frustration, unemployment, lack of jobs और गवर्नमेंट के ऊपर ट्रस्ट ना होना। ये सारे क्या है? ये कारण ही तो है ना। इस वजह से कोई पर्सन फिर से वहां पे कोई यूथ हथियार उठा लेता है। तो सिर्फ आतंकवादियों को मारना ये सिर्फ एक हिस्सा है अप्रोच का। प्रॉब्लम देखो मल्टीप्रोंज्ड है, कई सारे डायमेंशन है प्रॉब्लम के, लेकिन सॉल्यूशन सॉल्यूशन निकालने में सिर्फ हम एक डायमेंशन पे फोकस करते हैं कि आतंकवादियों को मारो, बाकी डायमेंशंस पे फोकस नहीं करते कि ये प्रॉब्लम क्यों चली आ रही है इतने समय से। राइटर एग्जांपल भी देते हैं कि देखो नाइनटीन नाइंटीज़ में ना उस समय कश्मीर में इंसर्जेंसी ना पीक पे थी, इतने सारे टेररिस्ट थे उस समय, और इवन 2000 के बाद भी शुरुआती सालों में इंसर्जेंसी काफी हावी थी। देखो तब तो चलो माना कि दो दो हजार लोगों की डेथ हो रही है एक साल में, तो इस आंकड़े को कम करना है। बट देखो 2007 के बाद से ना एनुअली डेथ रेट जो है ना कश्मीर में बहुत कम हो गया है। तो ना ये एक मौका था 2007 के बाद लोकल कम्युनिटीज के साथ संवाद स्थापित करने का, उनका ट्रस्ट जनरेट करने का गवर्नमेंट के ऊपर। इसके अलावा वहां पे लोकल लेवल पे लीडरशिप इमर्ज होके आए, लोगों का डेमोक्रेसी में विश्वास जगे, ये सब इंश्योर करने का ना एक मौका था। लेकिन हम उस मौके को भुनाने में फेल हो गए और अब एक बार फिर से वहां पे ना लोगों का डिस्ट्रस्ट बढ़ गया है सरकार के ऊपर। और ये ना एक जब जब देखो सरकार के ऊपर डिस्ट्रस्ट नहीं होता, अनएम्प्लॉयमेंट काफी ज्यादा है, तो ना ये एक फर्टाइल ग्राउंड होता है यूथ का माइंड वॉश करने का और उनको आतंकवाद के रास्ते पर धकेलने का। समझ गए? दिक्कत पता क्या है, जब देखो इंसर्जेंसी पीक पे थी ना नाइन्टीज में, 2000 के शुरुआती सालों में, उस समय ना हमारे देश में जो आर्मी यूनिट्स एंटी इंसर्जेंसी में लगी हुई है ना, उनको रिवॉर्ड दिया जाता था, कौन सी यूनिट ने ज्यादा आतंकवादियों को मारा, कौन सी यूनिट ने ज्यादा हथियारों को सीज किया। बट देखो ये जो अप्रोच थी ना उस समय तो रेलेवेंट थी जब इंसर्जेंसी बहुत ज्यादा हावी थी, जब बहुत ज्यादा आतंकवादी एक्टिव थे। बट आज ना टेररिज्म उतना ज्यादा नहीं है, आज इंसर्जेंसी उतनी ज्यादा नहीं है, बट वो अप्रोच आज भी जारी है। अब इस चक्कर में ना वैसे देखो ऑलमोस्ट सारे ऑफिसर्स प्रोफेशनल होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ कुछ गलतियां हो जाती हैं। जैसे राजौरी पूंछ की घटना के बाद तीन सिविलियंस की डेथ हो गई थी। तो ना राइटर ये कहते हैं ज्यादा आतंकवादियों को मारने के जो अप्रोच रहती है, ज्यादा हथियारों को सीज करने की जो अप्रोच रहती है ना, उस चक्कर में कई बार ना सिविलियंस लपेटे में आ जाते हैं, निर्दोष सिविलियंस की डेथ हो जाती है, उनको मारा पीटा जाता है। इससे बल्कि ना उनमें फ्रस्ट्रेशन, डिस्ट्रस्ट सरकार के ऊपर और ज्यादा बढ़ जाता है। तो ये विशियस साइकिल है। देखो कोई भी इंसर्जेंसी खत्म हुई है ना, वो दिलों को जीत के हुई है। मतलब मानता हूं मैं, पहले तो आप आतंकवादियों को मारोगे तभी तो एक इकोसिस्टम बनेगा ना दिलों को जीतने के लिए। बट राइटर ये कहते हैं पूंछ राजौरी रीजन में ना 2007 के बाद में एक परफेक्ट इन्वायरमेंट था दिलों को जीतने के लिए, बट उस मौके को हमने भरपूर यूज नहीं किया। चाहे देखो वियतनाम वार हो, अफगानिस्तान हो, ये युद्ध यूएस हारा, क्यों हारा? क्योंकि दिलों को नहीं जीत पाया। राइटर कहते हैं ये सरकार का ना बहुत बढ़िया स्टेप था, तीन निर्दोष सिविलियंस की जान गई तो एकदम से हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी गए उनके घर में संवेदना प्रकट करने के लिए और बोला कि हमसे गलती हुई है। ये अच्छी चीज है ट्रस्ट पैदा करने के लिए, बट ये वन टाइम प्रोसेस ना हो, वन टाइम एक्शन ना हो, लगातार ऐसी चीजें चलती रहनी चाहिए। और लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन आएगा किससे? जैसे देखो वहां पे इलेक्शंस होंगे, लीडरशिप मिलेगी लोगों को, गवर्नेंस अच्छी होगी, डेवलपमेंट आएगी, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, तो इसी से सिचुएशन अच्छी होगी और ये चीज जो है ना आतंकवाद को ब्रीड नहीं होने देगी। बात रही पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान को देखो लगातार सरकार को प्रेशराइज करते जाना चाहिए कि वो आतंकवादी ना भेजे। जैसे देखो 9/11 के हमले के बाद यूएसए ने किस प्रकार से आतंकवाद को हैंडल किया, डिप्लोमेसी भी लगाई, मिलिट्री एक्शन भी लिया। तो उसी प्रकार से ना इंडिया को लगातार अलग-अलग माध्यम से पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर लगाते रहना चाहिए कि भैया आप ये आतंकवादियों को भेजते हो, ये बंद करो, इसकी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी। मिला के देखो कंक्लूजन में यही कहा जा सकता है, इंसर्जेंसी, आतंकवाद ये देखो मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम है, तो आप ना इस प्रॉब्लम को, मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम को सिर्फ एक डायमेंशन से यानी मिलिट्री सॉल्यूशन से नहीं हैंडल कर सकते। आपको भी इसके लिए ना मल्टी डायमेंशनल सॉल्यूशन की आवश्यकता है। इसमें देखो एक पॉइंट ये भी दिया जा सकता था, ये जो इंसर्जेंसी है ना एक आइडिया पर आधारित है कि हथियार उठा के कश्मीर को इंडिया से अलग किया जा सकता है। तो जब तक देखो आप इस आइडिया को किल नहीं करोगे तो, तो आइडिया के सिम्टम जो हैं वो तो आते रहेंगे। पहले देखो लश्कर तोयबा था, फिर अलग आतंकी संगठन आ गया हिजबुल मुजाहिदीन, आजकल तो और भी नए नए फ्रंट बन गए हैं, ऑर्गेनाइजेशन नई बनती रहेंगी। आपको ना उस आइडिया को ही मार देना है जिसकी वजह से ये ऑर्गेनाइजेशंस बनती हैं, जिसकी वजह से कुछ लोग आतंकवाद को सपोर्ट करते हैं इवन लोकली भी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल तो देखो Anti Defection Law से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो महाराष्ट्र में ना, महाराष्ट्र की स्टेट असेंबली में स्पीकर का एक वर्डिक्ट आया है। केस क्या था? केस ये था, आपको शायद याद हो, अगर बिगनर्स को नहीं पता हो तो बता देता हूं। पहले देखो महाराष्ट्र में ना महाविकास अघाड़ी की सरकार थी, शिवसेना प्लस में एनसीपी प्लस में कांग्रेस। लेकिन हुआ क्या, शिवसेना दो फाड़ हो गई, दो गुटों में बट गई। एक तो देखो एकनाथ शिंदे का गुट और दूसरा उद्धव ठाकरे का गुट। जब शिवसेना दो गुटों में बट गई तो सरकार गिर गई। एकनाथ शिंदे के गुट ने ना बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली। बट देखो उद्धव ठाकरे का जो गुट था ना, उन्होंने स्पीकर के पास में पिटीशन फाइल की कि एकनाथ शिंदे के गुट में जो एमएलएज है ना, इनको Anti Defection Law के अकॉर्डिंग डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए, क्योंकि, क्योंकि हमने ना शिवसेना के वीप ने ना एक ऑर्डर जारी किया था कि सभी एमएलएज को मिलना है, बट एकनाथ शिंदे गुट के एमएलएज नहीं आए, यानी वीप के ऑर्डर का पालन नहीं किया गया। अब वो लायबल हैं डिस्क्वालिफिकेशन के लिए। तो ये पिटीशन फाइल की गई थी शिवसेना के उद्धव गुट ने स्पीकर के सामने, जिसे महाराष्ट्र स्टेट असेंबली के स्पीकर ने रिजेक्ट कर दिया और कहा असली शिवसेना जो है वो शिंदे गुट है, शिंदे गुट जो अलग हो गया था वो असली शिवसेना है, ऐसा ऑर्डर दिया गया है महाराष्ट्र स्टेट असेंबली के स्पीकर के द्वारा। तो राइटर यहां पर ना Anti Defection Law से संबंधित ना कई सारे क्वेश्चंस रेज करते हैं। देखो Anti Defection Law कब आया था, मैं आपको पूरा इतिहास बताता हूं। 1985 में आया था, बावनवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू टेंथ शेड्यूल ऐड किया गया था। देखो 1985 से पहले ना आयाराम और गायाराम की राजनीति काफी चल रही थी। कोई पर्सन एमएलए बनता, चुनाव जीतते ही फिर दूसरी पार्टी में शामिल हो जाता, उस पार्टी को छोड़ के जिसकी टिकट पे वो चुनाव जीता है। और ना सरकारें बहुत चेंज होती रहती थी।
क्योंकि पैसों का लेन देन ज्यादा होता था पार्टी बदलने के लिए। जैसे कोई सिलेक्ट हुआ बीजेपी की टिकट पे, लेकिन एमएलए बनते ही कांग्रेस ने ऑफर दे दिया कि जल्दी आप हमारे पास आ जाइए, हम आपको पैसे दे देंगे, तो वो अपनी पार्टी को छोड़ के कांग्रेस में शामिल हो जाता, एंड वाइस वर्सा। ये चीजें काफी चल रही थी। तो स्टेबिलिटी इंश्योर करने के लिए राजनीति में पैसों का लेन देन, हॉर्स ट्रेडिंग, इन सबको रोकने के लिए उन्नीस सौ पिचासी में ये Anti Defection Law आया था। इसमें यह बोला गया, अगर देखो कोई एमएलए जिस पार्टी की टिकट पर जीता है ना चुनाव, उस पार्टी की मेंबरशिप को छोड़ देता है ना, तो उसकी सदस्यता चली जाएगी। इवन देखो अगर उस पार्टी जिससे वो एमएलए संबंध रखता है, उस पार्टी के वीप ने ना ऑर्डर जारी किया है कि आपको ना कोई बिल आया है और उस बिल के पक्ष में समर्थन करना है या फिर उस बिल के खिलाफ जाके आपको वोट देना है, ऐसा अगर किसी पार्टी के वीप ने ऑर्डर जारी कर दिया है, लेकिन एमएलए या एमपी वीप के आदेश के अगेंस्ट जाता है और अपनी मर्जी से वोट दे देता है, यानी बोला गया था वीप ने कि आपको बिल के पक्ष में वोट देना है, लेकिन एमएलए ने खिलाफ जाके वोट दे दिया, तब भी उसकी जो मेंबरशिप है वो चली जाएगी। लेकिन ना दो एक्सेप्शंस दी गई थी, मैं आपको बताऊं, दो एक्सेप्शंस दी गई थी। पहली एक्सेप्शन, एक तो देखो कोई पॉलिटिकल पार्टी है, फॉर एग्जांपल शिवसेना है, इसके 30 एमएलए हैं, 30 में से मान लीजिए 10 एमएलए अलग हो गए हैं, समझ गए, 30 में से 10 एमएलए अलग हो गए हैं, बाकी रह गए हैं 20, तो वन तिहाई अगर एमएलए अलग हो जाते हैं ना तो वो स्प्लिट कहलाएगा, तो फिर मेंबरशिप नहीं जाएगी इन एक तिहाई मेंबर्स की जो बाकी पार्टी से अलग हो गए हैं। हालांकि ये रूल जो था 2003 में हटा दिया गया। मैं आपको स्पेशली बता रहा हूं, पहले मैंने आपको रूल बताया और फिर मैंने आपको यह बताया ये रूल हटा दिया गया था 2003 में। तो कुछ लोग बोलेंगे कि सर जब हटा ही दिया तो बताया क्यों है? बताया इसलिए है क्योंकि शिवसेना के, शिवसेना वाले केस में इस पॉइंट का रोल है, समझ गए। पहले रूल ये था अगर टोटल एमएलएज में से एक तिहाई एमएलएज पार्टी से अलग हो जाते हैं ना तो फिर उनकी डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगी, एक तिहाई एमएलएज का स्प्लिट हो सकता है। पहले रूल था, लेकिन 2003 में यह रूल हटा दिया गया। फिर एक और रूल है, अगर टोटल एमएलएज जैसे 30 हैं, 30 में से दो तिहाई एमएलएज यानी 20 एमएलएज एक साथ किसी पार्टी में मर्ज हो जाते हैं, फॉर एग्जांपल बीजेपी में शामिल हो गए दो तिहाई एमएलएज, तो भी उनकी मेंबरशिप जो है वो डिस्क्वाल नहीं जाएगी, मतलब डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। तो दो रूल्स थे डिस्क्वालिफिकेशन को अवॉइड करने के लिए। पहला रूल एक तिहाई स्प्लिट एमएलएज का, और दूसरा रूल कि दो तिहाई एमएलएज किसी दूसरी पार्टी में मर्ज हो गए।
पहला जो पॉइंट था इसे खत्म कर दिया गया 2003 में, स्प्लिट वाला, यानी अब अगर एक तिहाई एमएलए स्प्लिट भी होते हैं तो भी उनकी मेंबरशिप जाएगी, क्योंकि ये रूल खत्म हो गया था 2003 में। लेकिन दो तिहाई एमएलएज अलग होके किसी दूसरी पार्टी में मर्ज हो जाते हैं तो ये रूल जो है वो आज भी बरकरार है। अब आप शिवसेना वाला केस देखिए। राइटर ये कहते हैं शिवसेना वाले केस में पहली तो बात देखो, दो गुट बने, शिवसेना गुट बन गया और शिवसेना गुट में ना अगर एमएलएज ज्यादा थे तो भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एमएलएज का जो स्प्लिट था उसको लेके जो रूल था वो 2003 में खत्म हो गया। अगर देखो शिवसेना के दो तिहाई एमएलएज बीजेपी में शामिल हो जाते ना, सिर्फ तभी उनकी क्वालिफिकेशन जो थी वो बच सकती थी, यानी डिस्क्वालिफिकेशन वो अवॉइड कर सकते थे। लेकिन शिवसेना बट गई दो गुटों में और स्प्लिट हो गया शिवसेना का, तो स्प्लिट होने के कारण उनकी मेंबरशिप जानी चाहिए थी, क्योंकि 2003 में ये रूल खत्म किया जा चुका है कि एक तिहाई स्प्लिट होता है तो मेंबरशिप बच जाएगी। लेकिन स्पीकर ने इस पॉइंट पे ध्यान नहीं दिया। महाराष्ट्र स्टेट असेंबली के स्पीकर ने बोला कि देखो ये जो Anti Defection Law है ना, ये पार्टी के अंदर दो गुट बन जाते हैं ना, उसको एड्रेस करने के लिए नहीं है। और उन्होंने तो यही बोल दिया कि शिंदे गुट जो है वो असली शिवसेना है। समझ गए। अब देखो Anti Defection Law से संबंधित ना कुछ पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट। पहली तो बात, स्पीकर का जो रोल है ना हमेशा पार्शियल रहता है, क्योंकि स्पीकर तो देखो इंपार्शियल होकर काम नहीं करते, पार्शियल होकर काम करते हैं, अपनी पॉलिटिकल पार्टी का ही समर्थन करते हैं हमेशा। समझ गए। अब पॉलिटिकल पार्टीज ने ना तरीके ढूंढ लिए हैं Anti Defection Law को भी अवॉइड करने के लिए। जैसे मार्च 2020 में कर्नाटक में ऐसा हुआ, कांग्रेस के 20 एमएलएज अपनी सदस्यता छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए, उन्होंने रिजाइन कर दिया। बीजेपी में शामिल होने के बाद उन्हें बीजेपी ने फिर से इलेक्शन लड़वाया और उनमें से ज्यादातर एमएलएज बाई इलेक्शन जीत गए और सरकार बन गई बीजेपी की, जो कि पहले कांग्रेस की थी। तो ये चीजें बहुत चलने लगी हैं Anti Defection Law को अवॉइड करने के लिए। अब देखो काफी सारे सजेशंस दिए जाते हैं, जैसे दिनेश गोस्वामी कमेटी ने ना 1990 में ये बोला था, अगर देखो किसी मेंबर की डिस्क्वालिफिकेशन के इशू को एड्रेस करना है ना तो वो स्पीकर पे नहीं छोड़ना चाहिए, प्रेसिडेंट या गवर्नर डिसाइड करें किसी एमएलए या एमपी की सदस्यता जानी चाहिए या नहीं जानी चाहिए, और प्रेसिडेंट और गवर्नर तय करें इलेक्शन कमीशन की एडवाइस पर। समझ गए। फिर देखो अरविंद पी दातर, ये एक एडवोकेट हैं, इन्होंने ये सजेस्ट किया, देखो ये चीज ना रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट की एक डेडिकेटेड बेंच के ऊपर छोड़ देनी चाहिए कि डिस्क्वालिफिकेशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्पीकर तो जानबूझ के ना मामलों को लंबे समय तक लटका के रखते हैं और ज्यादातर समय वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी, ज्यादातर क्या समय हर बार वो अपनी, अपनी पार्टी का ही साथ देते हैं, वो इंपार्शियल होके नहीं एक्ट करते हैं। फिर देखो दिनेश गोस्वामी कमेटी ने यह भी बोला था देखो, डिफेक्शन ना तभी लगना चाहिए जब कोई एमएलए या एमपी अपनी पार्टी की सदस्यता को छोड़ दे। अगर वो पार्टी से अलग जाके वोट देता है तो फिर डिफेक्शन नहीं लगना चाहिए। कुछ लोग ये भी बोलते हैं वो एमएलए या एमपी जिनकी इस लॉ के कारण सदस्यता जाती है ना, उनके ऊपर ना एक पेनल्टी ये भी लगाई जाए, ना सिर्फ अभी आपकी सदस्यता जाएगी बट आने वाले दो इलेक्शंस भी आप नहीं लड़ सकोगे। तो इससे भी एक डर पैदा होगा और एमपी या एमएलए अपनी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं छोड़ेंगे। इसके अलावा लास्ट सजेशन ये है, एथिक्स को प्रमोट किया जाए, मतलब जो एग्जिस्टिंग एथिक्स कमेटी है ना उनको मजबूत किया जाए, उनको इंपावर किया जाए, वो भी एक बड़ा रोल प्ले करें डिफेक्शन केसेस को स्क्रूटनाइज करने में, डिफेक्शन केसेस की छानबीन करने में, ताकि स्पीकर के ऊपर बर्डन जो है वो कम हो। तो Anti Defection Law से संबंधित ये सारे डायमेंशंस हमने डिस्कस किए। अब चलते हैं आगे, क्वेश्चंस देख लीजिए जिनका आंसर आपको देना है। चूंकि देखो प्री नजदीक आ रहा है तो प्री के क्वेश्चंस को एक बार फिर से हम ऐड करते हैं। दो क्वेश्चंस आपको प्री के आंसर देने हैं Anti Defection Law से संबंधित। आप ध्यान से क्वेश्चंस को पढ़िए और इनका आंसर दीजिए। पहले ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन यूपीएससी का नहीं है, पीसीएस का क्वेश्चन है, लेकिन आपका रिवाइज हो जाएगा Anti Defection Law। आप जल्दी से क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ये यूपीएससी का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़िए और इसका आंसर भी आप दीजिए। वीडियो को पॉज करके पढ़िए। ये दो मेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको एड्रेस करने हैं, दोनों का आंसर आपको देना है 250 वर्ड्स में। PW onlyias dot com पे जाके आप इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो। इनके आंसर्स मैं आपको कल बताऊंगा। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.